sankshipt yog vasishth निर्वाण प्रकरण पूर्वार्ध। श्री वशिष्ठ के कहने पर श्रोताओं का सभा से उठकर के दैनिक क्रिया करना तथा सुने गए विषयों का चिंतन करना। श्री वाल्मीकि जी कहते हैं, भरद्वाज, उपशम प्रकरण के अनंतर अब इस निर्वाण प्रकरण का श्रवण करो। उसका यथार्थ ज्ञान हो जाने पर यह मोक्ष रूप फल देता है, जिसे महाराज वशिष्ठ जी उस प्रकार के गंभीर अर्थ के प्रतिपादक वचन कह रहे थे। उनके श्रवण के ही आनंद में निमग्न श्री राम मौन होकर के स्थित थे। महामुनि वशिष्ठ की वाणी और उसके द्वारा प्रतिपादित अर्थों को मन में धारण कर राजा लोग जो बाह्य विषयों के विज्ञान एवं शारीरिक चेष्टा से रहित थे, निश्चेष्ट होकर के चित्र लिखित मूर्ति की तरह अचल स्थित थे। महामुनि वशिष्ठ जी द्वारा उपदिष्ट वाक्यों का बड़े आदर के साथ श्रोता मुनिगण विचार रहे थे। उस समय दिन के चतुर्थ भाग में भैरी और शंख की ध्वनि, उक्त ध्वनि से मुनि वशिष्ठ जी का उन्नत स्वर भी उसी प्रकार दब गया जिस प्रकार मेघों के नाद से मयूरों का शब्द। धीरे धीरे उस शंख ध्वनि के शांत होने पर मुनि श्रेष्ठ महाराज श्री वशिष्ठ जी सभा में श्री रामचंद्र जी से यूं मधुर वचन कहने लगे, श्री राम, मेरे इस वाणी के अर्थ को तुमने क्या उसी तरह ग्रहण किया जिस तरह हंस जल त्याग करके दूध को ग्रहण करता है? तुमको इसे अपनी बुद्धि से अच्छी तरह बार बार विचार करके उसी के अनुसार चलना चाहिए। समस्त शास्त्रों के सिद्धांत को समझ करके तुम उदार चित्त से मेरे द्वारा कथित प्रयोजन की सिद्धि के लिए असंग होकर के समय के अनुसार प्राप्त व्यवहार का परिपालन करो। सभासदगण, महाराज दशरथ, श्री राम, लक्ष्मण तथा अन्य नृपवर्ग, आप सभी आज अपने अपने नित्य कर्म का अनुष्ठान करें, क्योंकि आज का दिन प्राय समाप्त होने जा रहा है। अब जो विचार करना शेष है उसका जब आप लोग प्रातःकाल सभा में आएंगे तब हम लोग विचार करेंगे। श्री वाल्मीकि जी कहते हैं, भरद्वाज, मुनिवर वशिष्ठ के इस प्रकार कहने पर वह सभा उठ खड़ी हुई। समस्त सभा का वदन कमल की तरह था, अतः वह विकास युक्त कमलनी के सदृश भली मालूम पड़ती थी। उस समय अन्य राजाओं ने महाराज दशरथ की स्तुति की, श्री रामचंद्र जी को नमस्कार किया तथा महर्षि वशिष्ठ की विशेष रूप से स्तुति की।
अंतर वे अपने अपने आश्रम में चले गए। आकाशचारी देवताओं की वंदना करके महाराज वशिष्ठ जी महर्षि विश्वामित्र के साथ आश्रम में जाने के लिए आसन से उठे। दशरथ आदि राजा तथा मुनि लोग अपने अनुरूप उपदेश मुनिवर वशिष्ठ जी के पीछे पीछे आश्रम पर्यंत जाकर के उनकी आज्ञा लेकर कोई आकाश की ओर, कोई अरण्य की ओर, कोई राज मंदिर की ओर कमल से उत्थित भ्रमणों की तरह चलेगी। श्री राम लक्ष्मण तथा शत्रुघ्न ने गुरुवार वशिष्ठ के आश्रम में उनके साथ जाकर के उनके चरणों की भक्तिपूर्वक पूजा की और फिर दशरथ जी के भवन की ओर चले गए। अपने अपने स्थान में आकर के उन सब श्रोताओं ने स्नान किया, देवता और पितरों की पूजा की तथा ब्राह्मणों एवं अतिथियों का स्वागत सत्कार किया। इन क्रियाओं से निवृत्त होकर के उन श्रोताओं ने ब्राह्मण आदि से लेकर के नौकर पर्यंत अपने अपने परिवारों के साथ वर्ण धर्म के क्रम के अनुसार भोज्य पदार्थों का भोजन किया। दैनिक क्रियाओं के साथ सूर्य भगवान जी के अस्ताचल की ओर प्रस्थान करने पर तथा रात्रि कृत्यों के साथ निशाकर के उदित होने पर कोशे अस्तरणों से युक्त शैयाओं पर तथा आसनों पर बैठकर के भूमि पर विहार करने वाले मुनि, राजा, राजपुत्र तथा महर्षि लोग अत्यंत आदरपूर्वक महर्षि वशिष्ठ जी के बदन कमल से निर्गत संसार तरंग के उपाय का एकाग्रचित से यथावत विचार करने लगे। तदंतर प्रहार मात्र में, प्रहर मात्र में ही वे श्रोतागण सुंदर स्वप्न से युक्त निद्रा को प्राप्त हुए। श्री राम, लक्ष्मण एवं शत्रुघ्न इन तीनों भ्राताओं ने तीन पहर तक महर्षि के उपदेश का निरंतर विचार किया। उन्होंने केवल आधे पहर दो घड़ी तक ही नयनों को मूंद करके उत्तम स्वप्न से युक्त तथा क्षण भर में श्रम का निवारण कर देने वाली निद्रा प्राप्त की। सर्ग पहला परिपूर्ण, दूसरा सर्ग। श्री रामचंद्र आदि का महाराज वशिष्ठ जी को सभा में लाना तथा महर्षि वशिष्ठ जी के द्वारा उपदेश का आरंभ, चित्त के विनाश का और श्री रामचंद्र जी की ब्रह्म रूपता का निरूपण।
श्री वाल्मीकि जी कहते हैं, रात्रि के क्षीण होने पर श्री राम लक्ष्मण तथा शत्रुघ्न अपने अपने अनुचरों के साथ उठ करके स्नान, संध्या आदि कर्मों का अनुष्ठान करके महामुनि श्री वशिष्ठ जी के आश्रम पर चले गए। वहां उन्होंने संध्या करके आश्रम से बाहर निकलते हुए महर्षि वशिष्ठ जी के चरणों में अर्घ्य प्रदान करके प्रणाम किया। क्षण भर में महर्षि वशिष्ठ जी का आश्रम मुनियों, ब्राह्मणों और राजाओं से तथा हाथी, घोड़े, रथ आदि अन्य वाहनों से इतना भर गया कि वहां तनिक भी अवकाश नहीं रहा। तदनंतर मुनिश्रेष्ठ महाराज वशिष्ठ जी उस सेना के साथ ही श्री राम आदि से अनुगत होकर के यथा समय दशरथ जी के घर पर जा पहुंचे। वहां पर शीघ्रतापूर्वक मिलने के उत्साह से संध्या वंदन से निवृत्त हुए महाराज दशरथ ने आदरपूर्वक दूर मार्ग में ही जाकर के महर्षि का पूजन किया। ये सब श्रोतागण पुष्पों, मोतियों तथा मणियों के समूहों से पहले की अपेक्षा पुनः अधिक सजाई गई सभा में प्रविष्ट होकर अपने अपने आसनों पर बैठ गए। इसके अनंतर उसी समय पहले दिन के जो आकाशचर, भूचर आदि श्रोता थे, वे सब के सब आ गए। एक दूसरे का अभिवादन करके सभा बैठ गई। तदनंतर वाक्य रचना में पटु महामुनि वशिष्ठ जी एवं प्रकरण के अनुसार ही वाक्यार्थ के विज्ञाता श्री रघुनंदन को कहने लगे। महाराज वशिष्ठ जी ने कहा, श्री राम, मैंने कल सुंदर पद्धति से जो अत्यंत गहन अर्थ वाला तथा परमार्थ का बोधक वाक्य कहा था, उसका क्या तुमको स्मरण है? अब मैं तुम्हारे समझाने समझने के लिए ये और भी शाश्वत सिद्धिदायक उपदेश करता हूं, इसे सुनो। श्री राम, परमात्म तत्व के यथार्थ ज्ञान से अज्ञान का क्षय तथा वासना का विनाश हो जाने पर शोक शून्य परम पद प्राप्त हो जाता है। देश, काल और वस्तु से रहित एक अद्वितीय परब्रह्म परमात्मा ही है। उसके सिवा दीतव रूप जगत तो अज्ञान से प्रतीत होता है, वास्तव में परमात्मा के सिवा दूसरी कोई वस्तु नहीं है, क्योंकि जहां समस्त पदार्थों से रहित परम शांत समान भाव से प्रकाशित एक सच्चिदानंद ब्रह्म ही है, वहां उस परमात्मा के सिवा दूसरा पदार्थ कैसे रह सकता है? जो संपदाएं हैं, जो दृश्य हैं, जो प्राणी हैं और जो उनकी इच्छाएं हैं, इन सब के रूप में आदि और अंत से रहित एक विज्ञान नंद घन ब्रह्म ही है।
जैसे समुद्र की तरंगे समुद्र ही हैं, पाताल में, भूमि में, स्वर्ग में, तृण आदि जड़ पदार्थों में, प्राणी एवं आकाश में, सर्वत्र वह सच्चिदानंद घन पर ब्रह्म परमात्मा ही परिपूर्ण है, दूसरा कुछ नहीं। जैसे समुद्र की नाना तरंगे समुद्र ही हैं, वैसे ही उपशे हे उपादेय बंधु बांधव संपदाएँ दे, इन सभी रूपों में आदि और अंत से रहित पर ब्रह्म ही प्रकाशित है। जब तक अज्ञान की कल्पना, ब्रह्म से अतिरिक्त पदार्थ की भावना और जगत जाल में आस्था रहती है, तभी तक चित्त आदि की कल्पना रहती है। जब तक देह में अहम भावना रहती है, जब तक इस दृश्य में आत्मरूपता रहती है, जब तक ये मेरा है इस प्रकार की आस्था रहती है, तभी तक चित्त रूप ब्रह्म रहता है। जब तक पूर्णता का उदय नहीं होता और जब तक सज्जनों के संसर्ग से अज्ञान का विनाश नहीं होता, तभी तक चित्त आदि पतन की ओर जाते रहते हैं। जब तक सच्चिदानंद परमात्मा के यथार्थ अनुभव के प्रभाव से यह जगत की वासना शिथिल नहीं हो जाती, तभी तक चित्त आदि प्रतीत होते हैं। जब तक अज्ञान रूप मूर्खता रहती है, जब तक विषय अभिलाषा से विवशता रहती है, एवं जब तक मूर्खतावश मोह का समुद्र बना रहता है, तब तक चित्त आदि की कल्पना रहती है। किंतु जिसका अंतःकरण भोगों में आस्था नहीं रखता, जिसको सुशील निर्मल निर्वाण परम पद प्राप्त हो चुका है, एवं जिसके आस पास के जाल छिन्न भिन्न हो गए हैं, उसका चित्त रूप ब्रह्म नष्ट हो जाता है। मिथ्या ब्रह्म को उत्पन्न करने वाले अनात्म दर्शन का विनाश तथा परमार्थ भूत सच्चिदानंद परमात्म ज्ञान रूप उत्तम सूर्य का उदय होने पर चित्त विनष्ट होकर उसी प्रकार पुनः दिखाई नहीं देता, जिस प्रकार अग्नि में सूखा पत्ता या घी की बूंद गिरने पर पुनः दिखाई नहीं देती। परमात्मा के सगुण निर्गुण स्वरूप का साक्षात्कार किए हुए जो जीवन मुक्त महात्मा हैं, उनका पवित्र अंतःकरण ही सत्य नाम से कहा गया है। जो समरूप परमात्मा पद में नित्य स्थित चित्त रहित तत्वज्ञानी महात्मा हैं, वे सत्य गुण में स्थिति से उत्पन्न उपेक्षा से ही लीला मात्र व्यवहार करते हैं। परमात्मा में स्थित संयत इंद्रिय परम शांत महात्मा पुरुष उस ब्रह्म रूप ज्योति का सदा ही साक्षात्कार करते रहते हैं। अतः उनमें द्वैत भाव, एक भाव और वासना नहीं हो सकती। मैं सर्वात्मक हूँ। इस प्रकार की परिपूर्ण आत्म भावना से समस्त त्रिजगत रूपी त्रिन का सच्चिदानंद रूप अग्नि में हवन करने वाले महामुनि के चित्त आदि भ्रम निवृत्त हो जाते हैं। विवेक से विशुद्ध हुआ चित्त सत्य कहा जाता है। वह फिर मोहरूपी फल उसी प्रकार उत्पन्न नहीं करता जिस प्रकार दग्ध हुआ बीज नहीं उगता। मूढ़ मनुष्यों के भीतर पुनर्जन्म का विधायक वासना युक्त चित्त होता है, किंतु तत्व ज्ञान हो जाने पर वही वासना रहित सत्य रूप होकर के पुनर्जन्म का बाधक हो जाता है। श्री राम, तुम प्रातव्य वस्तु की प्राप्त कर चुके हो, तुम्हें कुछ भी प्राप्त करना नहीं है। तुम्हारा चित्त शुद्ध है और ज्ञान रूप अग्नि से दग्ध हो चुका है, अतः वह भावी जन्म का कारण नहीं हो सकता। अर्थात तुम जन्म मरण से रहित हो, तुम वास्तव में अव्यय और सीमा से रहित चेतन स्वरूप ही हो। अतः तुम अपने स्वरूप का स्मरण करो, उसे कभी भूलो मत। तुम वही परिपूर्ण परम शांत सच्चिदानंद पर ब्रह्म परमात्मा हो। श्री राम, सारा चराचर चेतन समूह तुम्हारे अंदर है और वास्तव में वह नहीं है। तुम जो हो सो हो, तुम सत भी हो असत भी हो। जो कुछ सत असत प्रतीत होता है वह तुम्हारा संकल्प होने से तुम ही हो और तुम स्वयं प्रकाश रूप हो। वास्तव में जड़ पदार्थ विशेष तुम नहीं हो और ना वह सब तुम में है। तुम्हारा संकल्प होने से वह तुम्हारा स्वरूप भी है और वस्तु से असत होने के कारण वह नहीं है। तुम अपने सच्चिदानंद स्वरूप में नित्य स्थित हो। तुम्हें नमस्कार है। तुम आदि और अंत से रहित शिला के समान चेतन घन, जिस प्रकार शिला में पत्थर के सिवा कोई वस्तु नहीं, उसी तरह तुम में एक चेतन के सिवा और कुछ नहीं है। तुम आकाश की तरह निर्मल और स्वस्थ हो। तुम लीला से ही संपूर्ण जगत को अपने एक अंश में धारण किए हुए हो। ऐसे ब्रह्म स्वरूप तुम्हें नमस्कार है। सर्ग दो समाप्त हुआ।
सर्ग तीन में ब्रह्म की जगत कारणता और ज्ञान द्वारा माया के विनाश का तथा श्री वशिष्ठ जी के द्वारा श्री राम की महिमा एवं श्री रामचंद्र जी के द्वारा अपने परमार्थ स्वरूप का वर्णन। श्री वशिष्ठ जी कहते हैं, निष्पाप श्री राम, जिस प्रकार समुद्र में उठने वाली असंख्य तरंगों का मूल कारण जल ही है, उसी प्रकार जो नाना प्रकार के असंख्य ब्रह्मांडों की उत्पत्ति और धारण करने वाला चेतन है, वह तुम हो। सामरूप आकाश की तरह सौम्य बड़ी बड़ी सृष्टि रूपी जल तरंगों से घन प्रकाश में परमात्मा चैतन्य रूप समुद्र ही है। जिस प्रकार अग्नि से उष्णत्व भिन्न नहीं है, कमल से सुगंध भिन्न नहीं है, कज्जल से कृष्ण रूप भिन्न नहीं है, बर्फ से शुक्ल रूप भिन्न नहीं है, एक से माधुर्य भिन्न नहीं है, तेज से प्रकाश भिन्न नहीं है, चेतन से उसका अनुभव भिन्न नहीं है, जल से तरंग भिन्न नहीं है, उसी प्रकार सच्चिदानंद ब्रह्म से चराचर जगत भिन्न नहीं है, क्योंकि ब्रह्म ही सबका कारण है, इसलिए चेतन से उसका अनुभव भिन्न नहीं है, अनुभव से अहम भिन्न नहीं है, अहम से जीव भिन्न नहीं है, जीव से मन भिन्न नहीं है, मन से इंद्रियां भिन्न नहीं है, इंद्रियों से देह भिन्न नहीं है, देह से ये जड़ दृश्य जगत भिन्न नहीं है, जगत से भिन्न अन्य कोई पदार्थ नहीं है। श्री राम, ये दृश्यमान जगद्रूपी चक्र चिन्ह में परमात्मा ने ही अनादिकाल से अपने संकल्प द्वारा प्रवृत्त किया है। वास्तव में तो कुछ ही प्रवृत्त नहीं किया है, यथार्थ में तो ये सब कुछ विभाग रहित अनंत सच्चिदानंद रूप आकाश ही अपने आप में स्थित है, इसके सिवा दूसरा और कुछ भी नहीं है। ज्ञानी पुरुष इंद्रियों और मन के व्यापारों को करता हुआ भी कुछ भी नहीं करता, क्योंकि उसमें कर्तव्य है ही नहीं। श्री राम, तुम भीतर से आकाश में आकाश की तरह निर्मल हो, बाहर से अपने वर्ण आश्रम अनुकूल आचरण करते हो, एवं हर्ष और ईर्ष्या आदि विकारों में काष्ठ तथा लोष्ट के समान निर्विकार हो, जो तत्क्षण मारने के लिए उद्यत अत्यंत ही कठोर शत्रु है, उसे स्वाभाविक प्रीतम मित्र के रूप में जो देखता है वही यथार्थ देखने वाला ज्ञानी महात्मा है। जिस प्रकार तटवर्ती वृक्ष को नदी वेग से मूल छेदन पूर्वक उखाड़ करके फेंक देती है, उसी प्रकार जो महात्मा सौहार्द और ईर्ष्या को वेग से समूल उखाड़ फेंक देता है, वही हर्ष और ईर्ष्या रूपी दोषों का विनाश कर सकता है। जिस पुरुष के अंतःकरण में मैं करता हूं ऐसा भाव नहीं है तथा जिसकी बुद्धि संसारिक पदार्थों में और कर्मों में लिप्त नहीं होती, वह पुरुष इन सब लोगों को मारकर भी वास्तव में न तो मरता मारता है और न पाप से बनता है। श्री राम, जिसका त्रिकाल में अस्तित्व नहीं है, उसकी व्यवहारिक सत्ता का ज्ञान कराने के लिए माया शब्द का प्रयोग किया गया है। वह माया उसका यथार्थ ज्ञान हो जाने से निसंदेह विनष्ट हो जाती है। निष्पाप श्री राम, मन, बुद्धि, अहंकार तथा इंद्रियां आदि सब कुछ जड़ता रहित एकमात्र चिन्ह में परमात्मा ही है। फिर जीवात्मा उस परमात्मा से अलग कैसे रह सकता है? अर्थात वह भी परमात्मा का स्वरूप ही है। जब भोग तृष्णा रूपी विष का आवेश विनष्ट हो जाता है, संसार के विषय भोगों से तीव्र वैराग्य हो जाता है, तब अज्ञान उसी प्रकार नष्ट हो जाता है जैसे गत रात्रि के अंधकार के नष्ट हो जाने पर रतौंधी भाग जाती। भली प्रकार से आलोकित अध्यात्म शास्त्र रूपी विचार से तृष्णा विष रूपी महामारी क्षीण हो जाती है। जैसे विस्तृत आकाश में अव्यक्त वायु स्थिर है, वैसे ही भाव अभाव से रहित हुए तुम उस अत्यंत विस्तृत परम पद रूप अपने ब्रह्म स्वरूप में स्थित स्थिर हो। श्री राम, जब साधारण मनुष्यों को भी अपने कुल गुरु के वचन लग जाते हैं, तब फिर तुम उदार विशाल बुद्धि को मेरा उपदेश क्यों नहीं लगेगा? क्योंकि तुमने अपनी बुद्धि से मेरे वचनों को ग्रहण करने योग्य समझ लिया है। अतः मेरे वचन तुम्हारे हृदय के अंदर प्रविष्ट हो जाते हैं। श्रेष्ठ महान भाव श्री राम, मैं रघुकुल को उन्नत करने वाले तुम लोगों का सदा से कुल गुरु हूँ, इसलिए तुम मेरे द्वारा कहे गए शुभ वचनों को हृदय में हार की तरह धारण करो। श्री रामचंद्र ने कहा, भगवान, मैं केवल परम शांति का अनुभव कर रहा हूँ और परम आनंद में स्वरूप में सुखपूर्वक स्थित हूँ। मुनि, मुझे कोहरे से शून्य दिग्मंडल की भांति भली प्रकार प्रसन्न ये समस्त जगत वास्तविक सच्चिदानंद स्वरूप दिख रहा है। भगवान, मैं संदेह में आशारूप मृग तृष्णा से राग और वैराग्य से रहित हूँ। नाथ, मैं अपने आप से ही अपने उस अविनाशी विज्ञान आनंद घन स्वरूप में स्थित हूँ, जहाँ पर अमृत का रस स्वाद भी तृण के सदृश नीरस होकर के उपेक्षणीय हो जाता है। मैं अपने प्राकृत स्वरूप में स्थित हूँ, स्वस्थ हूँ, प्रसन्न हूँ। लोग जहाँ विश्राम करते हैं, उस सुख का केंद्र स्वरूप मैं हूँ। अतः मैं वास्तविक राम हूँ। मैं अपने परमार्थ स्वरूप को तथा आपको प्रणाम करता हूँ। शुद्ध आत्मा में अज्ञान आदि विकार कैसे आ सकते हैं? सदा शुद्ध आत्मा ही सर्वत्र विद्यमान है। सब कुछ आत्मा ही है। ये दूसरा है, ये दूसरा है इत्यादि असत्य कल्पनाएँ कैसे आ सकती हैं? सर्ग तीन चार पांच समाप्त हुआ। छठा सर्ग, देह और आत्मा के विवेक का एवं अज्ञानी को देह में आत्म बुद्धि और विषयों में सुख बुद्धि करने से दुख की प्राप्ति का प्रतिपादन। श्री विशेष जी कहते हैं, महाभाव श्री राम, तुम फिर भी मेरे परम रहस्य में और प्रभाव युक्त वचन सुनो, जिन्हें मैं अतिशय प्रेम रखने वाले तुम्हारे लिए हित की इच्छा से कहता हूँ। श्री राम, जिस अज्ञानी पुरुष की अज्ञानवश देह में ही आत्म भावना उत्पन्न हो जाती है, उस पुरुष को इंद्रियाँ रोषपूर्वक शत्रु बनकर के पराजित नहीं कर देती हैं। किंतु जिस विवेकी पुरुष की ज्ञानपूर्वक एकमात्र नित्य परमात्मा के स्वरूप में ही स्थिति रहती है, उस निर्दोष पुरुष की इंद्रियाँ संतोषपूर्वक मित्र बन करके रहती हैं, उसका पतन नहीं कर सकती। व्यवहार करते हुए जिस ज्ञानी पुरुष को निंदनीय भोग्य पदार्थों में दोष दर्शन के कारण निंदा के सिवा स्तुति बुद्धि उत्पन्न होती ही नहीं, यह पुरुष दुखदायी देह में किस लिए आत्मबुद्धि करेगा? कभी नहीं करेगा। जैसे प्रकाश और अंधकार एक दूसरे से अत्यंत भिन्न हैं, वैसे ही शरीर और आत्मा एक दूसरे से अत्यंत विलक्षण है, क्योंकि शरीर जड़ और मिथ्या है तथा आत्मा चेतन और सत्य है। इसी से न आत्मा शरीर का संबंधी है और न शरीर ही आत्मा का संबंधी, अर्थात परस्पर विरुद्ध होने के कारण इनका संबंध संभव नहीं है। भगवान, समस्त भाव विकारों से नित्य मुक्त एवं निर्लिप्त आत्मा ना कभी उत्पन्न होता है और ना कभी विनष्ट ही होता है, वरन वह सदा सरदा एक रूप से रहता है। पत्थर के समान जड़ ज्ञान रहित तुच्छ, कृतघन तथा विनाशशील इस शरीर का जो कुछ भी होने वाला हो वह भले ही हो, इससे आत्मा की ना तो हानि है और ना इससे इसका कोई संबंध ही है। विभिन्न दृष्टियों से देखने पर भी सद्रुप ब्रह्म कभी सद्रुप नहीं हो सकता। इसी प्रकार सर्वव्यापक जीवात्मा का शरीर के साथ तनिक भी संबंध संभव नहीं है। जैसे जल में स्थित कमल पत्र का जल से किंचन मात्र भी संबंध नहीं होता, वैसे ही देह में स्थित जीवात्मा का भी देह सत्ता के साथ किंचन मात्र भी संबंध नहीं। परमात्मा का अच्छी प्रकार साक्षात्कार हो जाने पर परमार्थ सत्य रूप परमात्मा में ही स्थिति हो जाती है और देह आत्म बुद्धि रूप अज्ञान प्रयुक्त भ्रम नष्ट हो जाता है। देह और आत्मा के यथार्थ ज्ञान से देह की असत्ता और आत्मा की सत्ता सिद्ध हो जाती है। सभी प्राणियों में अविनाशी चेतन रहता ही है, परंतु जीवात्मा को इसका भली प्रकार ज्ञान नहीं होने के कारण उसमें कायरता आ जाती है। ऐसे अज्ञानी जीवों के शरीर से श्वास उसी प्रकार निकलते रहते हैं जैसे लोहार की धौंकनी से हवा निकलती है। अतः उनका जीवन व्यर्थ है। अज्ञानी आपत्तियों का आश्रय स्थान है। भला बतलाइए तो सही कि कौन सी आपत्तियां अज्ञानी को नहीं प्राप्त होती। अज्ञानी को उग्र दुख और संसारिक क्षणिक सुख भी बार बार आते और जाते रहते हैं। देह, धन, स्त्री आदि में आसक्ति रखने वाले अज्ञानी का यह दुष्ट दुख कभी भी शांत नहीं होता। इस अनात्म भूत जड़ देह में आत्म भाव करने वाले अज्ञानी पुरुष की असत्य बोधमयी माया क्या किसी प्रकार भी नष्ट हो सकती है? अर्थात बिना ज्ञान के किसी प्रकार नष्ट नहीं हो सकती। उस अज्ञानी पुरुष का ही जन्म पुनः पुनः बालपन प्राप्त करता रहता है। बालपन बार बार यौवन प्राप्त करता रहता है। यौवन बार बार वार्धक्य प्राप्त करता रहता है और वार्धक्य बार बार मरण प्राप्त करता रहता है। अज्ञानी पुरुष इस जगत रूपी जीर्ण घंटी यंत्र रहत में संसार रूपी रज्जु से बंधा हुआ कलश रूप होकर के जल में डूबता और निकलता रहता है। अर्थात ये ज्ञानी जीव संसार में बार बार जन्मता मरता रहता है। जिस प्रकार पक्षिणियां पिंजरे से बाहर निकल नहीं पाती, वैसे ही उदर भरण में अति आसक्ति रूपी बंधन से बंधे ज्ञान दृष्टि से हीन अज्ञानी पुरुष की बुद्धियां अपार संसार समुद्र के पार नहीं जा सकती। श्री राम, विषय की जो केवल ऊपर ऊपर से दिखाई पड़ने वाली मधुरता, परिणाम में अनर्थ रूपता, आद्यंतवता, देशता, परिच्छिन्नता और संभवता अवस्थाओं में नश्वरता प्रसिद्ध है, वे सब अज्ञान रूपी वृक्ष के ही फल हैं। सर्ग छः पूर्ण हुआ। सर्ग सात, अज्ञान की महिमा और विभूतियों का सविस्तार वर्णन। श्री वशिष्ठ जी कहते हैं, श्री राम, मदरूपी चंद्र के उदित होने पर मोतियों से वेष्टित तथा रत्नों से शोभित स्त्रियां शुद्ध काम क्षीर सागर की तरंग के समान जो दिखाई पड़ती हैं, वे केवल अज्ञान की ही विभूति हैं। वसंत ऋतु में भूमि पर वन खंडों में पुष्प काम के दास कामियों को जो रमणीय दिखाई पड़ते हैं, उनमें भी अज्ञान ही कारण है। गीद, गीदड़, कुत्ते आदि के खाने योग्य मांस पिंड रूप स्त्रियों के शरीरों की जो चंद्रमा, चंदन और कमल से उपमा दी जाती है, वह भी अज्ञान की ही महिमा है। लार से आर्द्र ओष्ठ नामक मांस के टुकड़े की जो रसायन, अमृत, मधु आदि के साथ उपमा दी जाती है, वह भी अज्ञान ही है। आरंभ में अज्ञानी लोगों को अत्यंत मधुर लगने वाली, मध्य में राग द्वेष आदि द्वंद्वों से बांधने वाली और अंत में शीघ्र नष्ट हो जाने वाली धन राशि की जो अभिलाषा की जाती है, वह भी अज्ञान ही है। जिसने अनंत ब्रह्मांड रूपी पके हुए फलों को ग्रास बना लिया है और जो सदा खाने की चेष्टा करने वाली जठर अग्नि से युक्त है, वह काल कल्पों तक जो तृप्त नहीं होता, उसमें भी अज्ञान की ही महिमा है। जीवों की जो यौवन रात्रि चिंता रूपी पिशाचों से अपहत तथा विवेक रूपी चंद्रमा के उदय से शून्य अतः अंधकार की तरह प्रकाश रहित बीत जाती है, वे अज्ञान का ही विलास है। आरंभ काल में कानों के सन्निहित कपोल पर दोष को आक्रांत कर चारों ओर से निश्चय पूर्वक सहोरणशील जरा रूपी बूढ़ी बिल्ली जो यौवन रूपी चूहों का भक्षण करती रहती है, वह भी अज्ञान की ही महिमा है। प्रतीति रूपी पुष्पों से उज्जवल व्यवहारिक सत्ता रूपी लता, जिसमें जगत रूपी पल्लव हैं और जो धर्म अर्थ रूपी फल धारण करती है एवं विकसित होती है, इसका कारण भी माया ही है। जिसमें बड़े बड़े पर्वत ही खंबे हैं, सूर्य चंद्र ही खिड़कियाँ हैं, आकाश ही छत है, ऐसा जगत त्रय रूपी महल जो खड़ा हो जाता है, वह भी माया की ही महिमा है। अपनी वासना रूपनी शलाकाओं से निर्मित शरीर के भीतर स्थित इंद्रिय समूह रूप पिंजरे में जो जगत के अंतर्गत जीव रूपी पक्षी आशा रूपी सूत से बंधा हुआ है, उसमें भी उसका अज्ञान ही कारण है। संसार रूपी स्वल्प जलाशय में स्फुरित होने वाली सृष्टि रूपी शुद्र मछली को षट कृतांत रूपी वृद्ध गीद जो पकड़ लेता है, उसमें भी माया की ही महिमा है। परम पद रूप अचल ब्रह्म में संकल्प से उत्पन्न असंख्य जद्रुप जंगलों के जाल युगांत रूपी अग्नि से जो दग्ध हो जाते हैं, उसमें भी अविद्या ही कारण है। निरंतर उत्पत्ति और विनाश से तथा दुख और सुख की सैकड़ों दिशाओं से इस प्रकार जगत स्थिति जो पुनः पुनः बदलती रहती है, उसमें भी अविद्या ही कारण है। वासना रूपी जंजीरों से बंधी हुई अज्ञानियों की दृढ़ धारणा शोभित युगों के आवागमन तथा कठोर वज्रों के आघातों से भी जो विदीर्ण नहीं होती, इसमें उसकी अविद्या ही कारण है। राग द्वेष से होने वाले उत्पत्ति विनाश से तथा जरा मरण रूपी रोग से समस्त जंगम जाति जीर्ण क्षीर्ण होगी। इसमें उसका अज्ञान ही कारण है। कभी लक्ष्य में न आने वाली बिल में रहने के कारण अदृश्य और अपरिमित भोजन करने वाला काल रूपी सर्प निर्भय होकर के इस समस्त जगत को जो क्षण भर में ही निगल जाता है, वह सब माया की ही महिमा है। प्रत्येक काल कल्प रूप क्षण में क्षीण हो जाने वाला ब्रह्मांड रूप प्रस्फुट बुद्ध बुद्ध जो भयंकर काल रूपी महासमुद्र में उत्पन्न और विनष्ट हो जाते हैं, वे भी माया की महिमा है। उत्पन्न हो होकर नष्ट हो जाने वाली परतप्त सृष्टि रूपी ये बिजलियाँ, जिन्हें चिन्मय परमात्मा के सकाश से प्रकाश शक्ति प्राप्त हुई है, जो प्रकट होती हैं, वह भी माया की महिमा है। अनंत संकल्पों वाली समस्त विकल्पों से शून्य, विज्ञान आनंद घन ब्रह्म रूप पद में आश्चर्यों की पूर्ति करने वाली ऐसी कौन सी शक्तियाँ नहीं हैं? अर्थात सभी शक्तियाँ उसमें विद्यमान हैं। उस प्रकार सुदृढ़ संकल्पों से प्राप्त अर्थ समूह से दैदीप्यमान जगत की ब्रह्म में जो ये कल्पना है, उसमें भी अज्ञान ही हेतु है। इसलिए श्री राम, जो कुछ बारंबार प्राप्त होने वाली संपत्तियाँ या आपत्तियाँ हैं, जो बाल्य यौवन जरा मरण रूपी महान संताप हैं, जो सुख दुख की परंपरा रूप संसार सागर में गोता लगाता है, वह सब अज्ञान रूपी गाढ़ अंधकार की विभूतियाँ हैं। सर्ग सात समाप्त हुआ।